तो फाइनली दोस्तों ये अनाउंस हो चुका है कि रेसलमेनिया backlash में होगा six man tag team match, जहां पर एक तरफ रहेंगे the Bloodline Roman Reigns और the Usos, वहीं दूसरी तरफ रहेंगे आरके ब्रो और ड्रू मैकिंटायर। लेकिन एक बात का खुलासा अभी तक नहीं हुआ है कि क्या इस टैग टीम मैच में टाइटल दाव पे लगेंगे या नहीं। मैं आपको बताता हूं कि इस टैग टीम मैच में क्या होगा और इस टैग टीम मैच में कौन जीतेगा। तो ये सब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो आइए दोस्तों अब करते हैं वीडियो को शुरू और जानते हैं कि इस टैग टीम मैच में आखिर क्या हो सकता है। जैसे कि हम लोग सब जानते थे कि रेसलमेनिया backlash में हो रहा था the Usos versus RK Bro का मैच और इस मैच में जो भी जीतता वो बनता यूनिफाइड टैग टीम चैंपियन। इस मैच को लेकर स्मैकडाउन में होने लगा कॉन्ट्रैक्ट साइनिंग और इस कॉन्ट्रैक्ट साइनिंग में the Usos और आरके ब्रो के बीच में ब्रॉल शुरू हो गया। इस ब्रॉल में आरके ब्रो the Usos के ऊपर भारी पड़ते हुए नजर आ रहे थे कि तभी वहां पर आ गए tribal chief head of the table Roman Reigns. Roman Reigns को रिंग में आता हुआ देख के रैंडी ऑर्टन और मैट रिडल का ध्यान बट गया, जिसका फायदा उठा के the Usos ने आरके ब्रो के ऊपर अटैक कर दिया और उसके बाद रोमन रेंस रिंग में आए और रोमन रेंस से कॉन्ट्रैक्ट से फाड़ के फेंक दिया जो कि रेसलमेनिया backlash का था। उस कॉन्ट्रैक्ट को फाड़ने के बाद रोमन रेंस मैट रिडल को मारने लगे, लेकिन तभी वहां पर आ गए ड्रू मैकिंटायर। ड्रू मैकिंटायर को देख के रोमन रेंस और the Usos तीनों शॉक हो गए कि ड्रू मैकिंटायर आखिर यहाँ पर कर क्या रहे हैं। ड्रू मैकिंटायर को रोकने के लिए the Usos को रोमन रेंस ने भेजा, लेकिन ड्रू मैकिंटायर ने the Usos को भी मारा और रिंग में आकर रोमन रेंस को भी रिंग से बाहर कर दिया। इस ब्रॉल के बाद पॉल हेमन गए एडम पियर्स के बाद और पॉल हेमन ने एडम पियर्स को कहा कि रोमन रेंस चाहते हैं कि रेसलमेनिया backlash में हो six man tag team match, जहां पर एक तरफ रहे the Bloodline और दूसरी तरफ रहे आरके ब्रो और ड्रू मैकिंटायर। एडम पियर्स पहले तो इस मैच के लिए मना कर रहे थे, लेकिन ड्रू मैकिंटायर के प्रेशर डालने की वजह से एडम पियर्स इस मैच के लिए मान गए और ये ऑफिशियल हो गया कि रेसलमेनिया backlash 2022 में होगा रोमन रेंस और ऊसोस यानी कि the Bloodline versus RK Bro और ड्रू मैकिंटायर का मैच। लेकिन एक बात अभी तक कंफर्म नहीं हुई है कि इस मैच में आखिर होगा क्या। क्या ये मैच सारे टाइटल के लिए यानी यूनिफाइड टैग टीम चैंपियनशिप और यूनिफाइड wwe यूनिवर्सल टाइटल के लिए होगा? मैं आपको बताता हूँ दोस्तों कि क्या होगा। देखिए दोस्तों, इस ब्रॉल के बाद रॉ में the Bloodline आएंगे और the Bloodline ये अनाउंस करेंगे वो रेसलमेनिया backlash में टाइटल मैच करेंगे और रेसलमेनिया backlash में विनर टेक ऑल मैच देखने के लिए मिलेगा, यानी कि इस मैच में जो भी टीम जीतती है वो सारे टाइटल्स ले लेगी। अगर आरके ब्रो और ड्रू मैकिंटायर की टीम जीती तब आरके ब्रो बन जाएंगे यूनिफाइड टैग टीम चैंपियन और ड्रू मैकिंटायर बन जाएंगे wwe undisputed universal champion. और अगर the Bloodline की टीम जीती तब रोमन रेंस तो अपने टाइटल को बचा लेंगे और the Usos बन जाएंगे यूनिफाइड टैग टीम चैंपियंस। इस बात की अनाउंसमेंट बहुत जल्दी हो जाएगी कि रेसलमेनिया backlash में टाइटल्स का मैच होगा और इस मैच में the Bloodline सारे टाइटल जीत जाएगी, यानी कि the Bloodline बन जाएंगी wwe undisputed universal champion और WWE unified tag team champion. तो दोस्तों आप लोग कमेंट में जरूर बताइए कि आप लोग क्या चाहते हैं कि क्या बैकलैश में टाइटल्स का मैच हो या नहीं, और कमेंट में ये भी जरूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तब तक के लिए दोस्तों thank you and good bye.